Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। आप BSc Nursing Entrance Exam का तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के वो क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया है जो प्रीवियस ईयर में आपका पूछे गए हैं और आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। और प्रीवियस पार्ट dekhna ho तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको एक लिंक मिलेगा जिससे सारा वीडियो आपको एक साथ एक ही लिंक से प्रोवाइड हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। जिस पौधे पर बीज बनते हैं किंतु फूल पुष्प नहीं लगते उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए आवृत बीजी, ऑप्शन बी अनावृत बीजी, option C pteridophyta and option D bryophyta. तो आंसर होगा ऑप्शन बी अनावृत बीजी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणुओं को पौधे माना गया है क्यों? ऑप्शन ए यह गति नहीं कर सकते, ऑप्शन बी इनमें कठोर कोशिका भित्ति होती है, ऑप्शन सी यह विखंडन द्वारा गुणन कर सकते हैं एंड ऑप्शन डी यह सभी जगह पाए जाते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी इसमें कठोर कोशिका भित्ति होती है जिसके कारण इसे पौधे के कैटेगरी में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवाणुविक कोशिका में नहीं होता है। ऑप्शन ए कोशिका भित्ति, ऑप्शन बी जीव द्रवकला, option C ribosome and option D सूत्रकणिका। तो आंसर होगा ऑप्शन डी सूत्रकणिका। जीवाणुविक कोशिकाओं में सूत्रकणिका नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से सबसे छोटा जीव कौन सा है? ऑप्शन ए विषाणु, ऑप्शन बी जीवाणु, option C mycoplasma and option D yeast. तो आंसर होगा ऑप्शन सी माइकोप्लाज्मा, ये सबसे छोटा जीवाणु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु है। ऑप्शन ए Corynebacteria, option B Escherichia coli, option C Vibrio cholerae and option D Bacillus anthracis. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी एशरिशिया कोलाई, ये मनुष्य के आंत में पाया जाने वाला जीवाणु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, option A Salmonella, option B Mycobacterium tuberculosis, option C Diplococcus and option D Streptomyces. तो इसका आंसर होगा option B Mycobacterium tuberculosis. Next question है, निम्न में से किस में केंद्रक उपस्थित नहीं होता है? ऑप्शन ए कवक, option B lichen, option C जीवाणु एंड ऑप्शन डी हरे शैवाल। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी जीवाणु। जीवाणु में केंद्रक नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस में एंजाइम्स नहीं होते हैं? ऑप्शन ए शैवाल में, ऑप्शन बी वायरस में, ऑप्शन सी लाइकेन में एंड ऑप्शन डी जीवाणु में। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी वायरस में, मतलब विषाणु में एंजाइम्स नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैस सिलेंडर को खींचने की जगह लुढ़काना आसान होता है क्यों? ऑप्शन ए जब उसे खींचा जाता है तो वस्तु का भार कार्यकारी होता है। ऑप्शन बी लुढ़कन अवस्था का घर्षण बल फिसलन अवस्था के घर्षण बल की तुलना में बहुत कम होता है। ऑप्शन सी खींचने की अवस्था में सड़क के संपर्क में सिलेंडर का पृष्ठ क्षेत्रफल अधिक हो जाता है। एंड ऑप्शन डी उपयुक्त विकल्पों के अतिरिक्त कोई अन्य विकल्प होगा।
तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, लुढ़कन अवस्था का घर्षण बल फिसलन अवस्था के घर्षण बल की तुलना में बहुत कम होता है, इसलिए किसी भी चीज़ को खींचने की जगह लुढ़काना आसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, जब एक ठोस वस्तु को पानी में डुबाया जाता है तो उसका भार में कमी होता है, यह कमी कितना होता है? ऑप्शन ए विस्थापित पानी के भार के बराबर, ऑप्शन बी विस्थापित पानी के भार से कम, ऑप्शन सी विस्थापित पानी के भार से अधिक एंड ऑप्शन डी विस्थापित पानी के भार से कोई संबंध नहीं है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए विस्थापित पानी के भार के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, चौराहों पर पानी के फव्वारे में गेंद नाचती रहती है, क्यों? ऑप्शन ए पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है, ऑप्शन बी पानी का वेग अधिक होने से दाब बढ़ जाता है, ऑप्शन सी पानी के पृष्ठ तनाव के कारण एंड ऑप्शन डी पानी की श्यानता के कारण। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए पानी के वेग अधिक होने के कारण दाब घट जाता है, मतलब गेंद का दाब घट जाता है जिससे वो नाचती या तैरती हुई प्रतीत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, बर्फ के एक टुकड़े का शीर्ष की अपेक्षा नीचे तल से पिघलना शुरू करते हैं, क्यों? ऑप्शन है निचले तल का तापमान अधिक होता है, ऑप्शन बी निचले तल का दाब अधिक होने के कारण गलनांक घट जाता है, ऑप्शन सी बर्फ वास्तविक ठोस नहीं है एंड ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी निचले तल का दाब अधिक होने से गलनांक घट जाता है और वो नीचे से पिघलना शुरू करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, यदि पृथ्वी की त्रिज्या एक परसेंट कम हो जाए परंतु द्रव्यमान वही रहे तो पृथ्वी के तल पर जी का मान क्या होगा? ऑप्शन ए पॉइंट फाइव मतलब हाफ बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी टू परसेंट बढ़ जाएगा, ऑप्शन सी पॉइंट फाइव मतलब हाफ परसेंट घट जाएगा एंड ऑप्शन डी टू परसेंट कम हो जाएगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी टू परसेंट बढ़ जाएगा। पृथ्वी की त्रिज्या कम हो गई, इसका मतलब पृथ्वी पहले इतनी बड़ी थी, अब पृथ्वी हो गई इतनी बड़ी, ठीक है, ये छोटी हो गई, त्रिज्या कम हो गई और द्रव्यमान वही है, मतलब इसका जो द्रव्यमान या इसका जो वेट था अब भी बराबर है। तो द्रव्यमान अगर वही रहे और साइज अगर छोटा हो जाए तो इसका मतलब इसका घनत्व इससे ज़्यादा है, ठीक है, इसका घनत्व इससे ज़्यादा है, ये ज़्यादा घना है इससे, तो अगर इसका घनत्व ज़्यादा है इससे तो इसका जी का मान भी ज़्यादा होगा इससे, ठीक है, तो घनत्व बढ़ने के कारण इसका जी का मान ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब ऑप्शन ए वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है, ऑप्शन बी वायुमंडलीय दाब से कम होता है, ऑप्शन सी वायुमंडलीय दाब के बराबर होता है एंड ऑप्शन डी वायुमंडलीय दाब का आधा होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है? ऑप्शन ए प्रोटॉन की संख्या, ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन की संख्या, ऑप्शन सी न्यूट्रॉन की संख्या एंड ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन की संख्या। किसी भी तत्व का रासायनिक गुणधर्म उसके इलेक्ट्रॉन की संख्या पर डिपेंड करता है।
नेक्स्ट है, जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, ऑप्शन बी ऊर्जा का अवशोषण होता है, ऑप्शन सी परमाणु का आकार कम हो जाता है एंड ऑप्शन डी परमाणु का आकार बढ़ जाता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। जैसे ही वो कक्षा चेंज करेगा तो ऊर्जा का उत्सर्जन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन रेडियो सक्रिय किरण हीलियम नाभिक के समकक्ष होता है? ऑप्शन ए अल्फा किरण, ऑप्शन बी बीटा किरण, ऑप्शन सी गामा किरण एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए अल्फा किरण। अल्फा किरण जो होता है हीलियम नाभिक के समकक्ष होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से अल्फा किरणें हैं, option A H plus ion, option B H E plus plus ion, option C N A plus ion and option D C L minus ion. तो इसका आंसर होगा option B H E plus plus ion, मैंने अभी बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्न में से किसके उत्सर्जन से किसी तत्व का परमाणु क्रमांक एक बढ़ जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए अल्फा कण, ऑप्शन बी बीटा कण, option C proton and option D neutron. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी बीटा कण। बीटा कण अगर किसी पदार्थ से उत्सर्जित हो जाता है, ठीक है, तो इसका परमाणु संख्या एक बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन का समरूप कौन होता है? ऑप्शन अल्फा कण, ऑप्शन बी बीटा कण, ऑप्शन सी गामा कण एंड ऑप्शन डी एच कण। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी बीटा कण। क्यों? क्योंकि बीटा में भी नेगेटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन में भी नेगेटिव चार्ज होता है, दोनों इसीलिए समरूप होते हैं। तो स्टूडेंट्स आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज है। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि BSc Nursing Entrance Exam से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी news update, result, admit card, cut off, सारा कुछ इस चैनल में सबसे पहले आपको प्रोवाइड होंगे। तो बने रहे हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।